लाजधानी दिल्ली के दौलतपुर गाउं में पुस्तक लॉंच की गई जिसमें एक कदम सांस्कृतिक धरोहर की और का विमोचु ने कारेकरम आयूजित किया गया इस पुस्तक में दिल्ली के गाउं के इतिहास और संस्किती का वर्णन किया गया है और बताया गया है कि आने वाली पीड़ी दिल्ली के गाउं के इतिहास को ना भुला पाई इसलिए ये पुस्तक कितनी जरूरी है वहीं पुस्तक वेमोचन कारेक्रम में आतिती रही पश्चमी दिली से भाज़पा सांसत कमलजूत सहरावत, महामंडली इश्वार नवलदास जी महराज, दिली के कई बड़े नेता भी इस आयूजिन में मौजूद रहे। देखे हमारे सन्वदाता की ये खास रिपोर्ट। दोलगपूर के अनिल इंजीनियर जी, जो की प्रोफेशन से तो इंजीनियर है, लेकिन गाओं और देहाद की बहुत रूची रखते हैं, उनकी पुस्तक आज भी मोचन हुआ है, जिसका नाम है एक कदम सांस्कृतिक दरोहर की ओर। संस्कृतिक दरोहर किसी भी सब्वेता की, किसी भी समाज की सबसे महत्वपूर पढ़ने वाली वस्तू होती है, क्योंकि संस्कृतिक दरोहर को आगे लेकर जब हम चलते हैं, तबी हम अपनी संस्कृतिक विजारों के साथ देश में त्रक्की कर सकते हैं, तो मैं अनिल से यहां तक पहुची इस पूरे बारे में उन्होंने इस पुस्तक का विमोचन किया आज इस मुंच के मादम से लगातार आज की संस्क्रिती की बात की जा रहे थी तो ऐसे मौके पर इस पुस्तक का विमोचन होना कितना महत्मून भारत एक प्राचीन देश है जिसका अगर हम संस्क्रितिक चाहे सिक्षा में बात करें चाहे हम संस्क्रिती में बात करें एक पुरानी द्रोवर है लेकिन हजारों साल की गुलामी रही जिससे कहीं न कहीं यह चीजे हम से चुट गई अब जब हम विकास की तरफ आगे बढ़ रहे हैं 2047 तक हम विक्सित भारत की तरफ नारा लगाकर आगे कदम बढ़ा रहे हैं उस समय संस्कृतिक धुरोवर को अगर हम समझेंगे तो भारत अपनी आत्मा के साथ विकास करेगा तो इसलिए संस्कृतिक धुरोवर को इस समय पर समझना जानना और अपने हर कारे में उसको शामिल करना ही देश के लिए सची है उनको उकेड़ती हुए किन किन चीजों को समाहित किया गया इंचा देखिए हमारे यहां पर 360 गाउं है दिली में और हर गाउं का अपना इक इतिहास है यहां पर तक्रीबन मैंने देखा है कि 20 से अधिक गाउंगे इतिहास को शामिल किया गया है तो जब 20 से अधिक के होता है और हम अपनी जड़ों से जुड़ते हैं तो इस पुस्तक का बहुत महत्व हैं और इस पुस्तक में हमें दिल्ली के एक बहुत बड़े छेत्र के गाउं की पूरी जानकारी मिलती है कि किसी समाज की जीवन्त प्रदान करने वाली संस्कृति होती है जिस राश्ट की जिस समाज की संस्कृति विल्प्त हो जाती है जो समाज जीवत नीरे पर और संस्कृत्ति को जीवत रखने के लिए यहां साजत्र हैं पुरान हैं बेद हैं कभी ओने अपने योगिता के नुशार पुस्तकों को आकार देकर के अपने भाव व्यक्त किये हैं और प्रतेक जो गिर्न्त होता है पुस्तक होती है पहने की हमारे जीवन की अग्यांता को खोलता है निजिता प्रदान करता है कि हमारा जीवन कैसा हो हम जीए कैसे बड़ों को मैं कैसा सब्मान करें परिवार की परतर। यह यह कराने का काम पुस्रप्र करती है इसलिए जो आ होता है उतले में का च broom unl कहा जाता है एक होता विद्या ही जो चछु ही ने उसका जीवन बड़ा कट्म विश्वन में जीवन में बिद्या दात बनियम बिद्या बिनमता प्रदान करती है इस प्रकार की पुस्तक समाज को एक दिसा देती हैं समाज को एक जुटता का संदेश प्रदान करती है और मझे लगता है जिस प्रकार समय लिखा है एक कटम संस्कृती की और तो आज आश्चा जगत के आपा धाप में कहीं कि हम संस्कृती समाज को बिलप्त करते जा रहे हैं छोड़ते जा रहे हैं ऐसे प्रुस्तकों के आद्य कितना महत्तुकूल हो जाता है आज यह पुष्टकों का विमोचन देखिए आज बास्ता में पिछले 20 वर्स में जितना बैचारिक हमारा पतन हुआ है उतना साय पिछले सो बर्स में नहीं हुआ हुआ है क्योंकि यह इन त्रियोगों अर्थ हुआ गया इसलिए अर्थ की प कैसी पुष्टकें संबंदों को प्रगट करती हैं और लोगों में कईने की संबंद के प्रत एक अपनत्तों का भाव प्रगट करती है आज के समय में समाज को संदेश देने के लिए इस परकार की पुष्टकों की आवसकता है यह एक कदम सांस्क्रिप्तिक धरो और जो वेदारियां हमारे पूरवजों को मिली हैं वो हमारे सामरिक सुकृत्य के कारण हमारे बुजर्गों को इनाम के तोर पे मिली थी बहुत लंबा इतिहास है बड़ा संघर्स दिल्ली के उपर जब भी आकर्मन कारी आये हैं तो सबसे पहले उसका मुकाबला गर करने की किसी कूबत और किसी ने हिम्मत दिखाई थी तो वो आसपास के गाउं की सरदारियों ने दिखाई थी इसी से खाप और पंचायत होगा निर्मान हुआ और इसी से धर्मांतरन रोकने का कारिये हमारे इन आसपास के गाउं ने कुरवानी दे के रोकने का कारिये किया है आने वाल गर्ब में हमारा इतिहास छुपा है 360 गाउं का और इसके आसपास में उन गाउं का जिनका सवतंतरता अंदोलन से लेके धर्मांतरन रोकने तक जो संगर्स रहा है जिनोंने जो कुर्बानियां दी हैं आहूतियां दी हैं उसको संकलित करके भविश्य में आने वाली पीडियो और अपने पूरवजों के पृति अपने इतिहास के पृति सदेव जागरू करें आप पूस्तक की लिखने की प्रेणा अपने परिवारी प्रिस्ट भूमी से मिली मैं एक किसान ओने के साथ-साथ एक शिक्षा विद परिवार से सम्मन्द रखता हूं मेरे ताउशरी मेरे पिताशरी मेरी माताजी सब सिक्षा के छेतर से जुड़े हुए थे और रास्टी स्विम से और संग से मैं बच्पन से उनके उस डिसिप्लिनरी माहूल में उस अनुशासनत का माहूल में मैंने सिक्षा ग्रेंड की है इंजिनरिंग के साथ-साथ हमारे बुजूर्गों ने जब अपने उन शहीदों के पृति जानने की कोशिश की जिसको इतिहास में स्थान नहीं मिला तब वो अक्सर कहा करते थे कोई हमारे इन किसान जातियों में कोई ऐसा सक्षियत पैदा हो जो इन जो गुमनाम शहीद हैं एक तरह से जिनका लोग नाम नहीं जानते उनको एक इसी वक्सषत के साथ मैंने में हिस्ट्री से किया और अमर सवतनतरता सेना ने 1857 के महानायक रावतुलाराम और उसके सभी साथियों के विशे में जानकारी हासिल की और मैंने पीज़ डी की डिग्री हिस्ट्री में और इंजिनिरिंग के साथ-साथ मैं रेलवे को